नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुक्देव कमबोज और आप फिर से आए हैं आप कमबोज लर्निंग लॉक्स पर और जहां पर आपको सीखने को मिलती है नई नई चीजें जैसे कि हमने स्टार्टिंग के अंदर हमने बहुत सरे एक्सपरिमेंटल वीडियो बनाई थी हमारे के साथ के अंदर आज हम इक नई वीडियो कर आए हैं अज हम आरे साथ कुछ हमारे बच्चे जुड़ चुके हैं तो यह more process कि कुछ बच्चे हैं हमारे साथ और यह हमारे करेंगे सुटर्यक्स का प्रेजेंस कि स्कूर्ट के अंदर होती है कि सिस गर नहीं होती तो यहां प कि आज हम दो प्रैक्टिकल करेंगे यहां पर एक स्टार्ज का और एक जो है आपका फैट का इसी फूड के अंदर कितनी प्रैजेंस होती है इसके लिए हमने चोटा सा सेटप बनाया है देखिए यहां पर हमारे पास कुछ टेस्ट ट्यूप रखी है और यह हमारे पास प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो पहले मां आपका इंट्रोडक्शन करवा देता हूं यह है लवी लवी अपने बारे में बताएंगी कहां से आई हैं यह कि स्टेट से बिलॉंग करती है माइनम इस लवी आई बिलॉंग स्टो बिहार हलो माइनम इस नम्रत आयम वांस तो जिए हमारे कुछ प्यारे बच्चे हैं जो आपने देखा हूगा कि पूरी इंडिया से आए हुए यूपी से बिहार से माहराश्टरा से से तो यहां पर आते हैं आते हैं बच्चे पढ़ने के लिए उनके साथ हम शुरुगात करेंगे तो यहां पर हमने देखया कि कुछ food items हमने रखे हैं starch के practical के लिए हमने यहाँ पे खीरे रखे हैं यहाँ पे हमारे पास basin है ठीक है और इसके इलावा हमारे पास बची हुई कुछ रोटी के टुकड़े हैं और यहाँ पे बनाना गर रखा है टुकड़ा हमने इनके अंदर पहले टेस्ट करेंगे कि starch present होता दोस्तों हमारे टेस्ट की शिर्वात करने के लिए सबी बच्चों से मैं कहूंगा कि अपने अपनी एक-एक test tube उठा लीजिए और इसमें आपको यह आपके सामने कुछ food items रखें इसमें छोटा-छोटा इसका टुकड़ा जो है एक-एक टुकड़ा अलग-लग food items का आपको अपने बनी इसके अंदर डालना है test tube के अंदर छोटा टुकड़ा पूरा नहीं जाएगा थोटे इस टुकड़े से test हो जाएगा आप छोटा इस टुकड़ा इसके अंदर डालेंगे यह आप किसी चाइना डिश में भी रख करके आप लगा सकते है टेस्ट को तो यहां पे आपने क्या डाला है आपने यह बेशन डाला है आपने भी आपने रोटी का एक टुकड़ा डाला है आपने भी रोटी का टुकड़ा चोटा डालना था अभी नीचे नहीं गया यह ठीक है यह रोटी का टुकड़ा डाला है और इन्होंने भी रोटी का तो चोटा टुकडा डाले ताकि वह नीचे तक आ जाए तो सभी रेडी हैं और अब हमारे को यूज करना है हमारे आयोडीन सुलीशन का यह टेस्ट देता है इसको अगर हम कुछ बुंदें इसकी डालेंगे फूड आइटम पर तो हमें इसके कलर से पता चलेगा कि यह स्टार स्टार्च इसके अंदर प्रेजेंट है या नहीं है तो चलिए शुरुवात करते हैं तो दोस्तों शुरुवात करते हैं आपने देखा कि हमारे बच्चों ने सभी ने क्या कर लिया है तो एक फूड आइटम जो अपनी टेस्ट ट्यूब के अंदर जो है ले लिया है अब सहिंध ninth ग्या इसका टेस्ट करेंगे क्या इसके अंदर स्टार्स प्रेजेंट है क्या नहीं है ये इनके slay श्लेवस के अंदर भी एक ख्यास सिक्स का आप जो नया slay शम्स मुंदेश ने स्लेवसिया है उसके अंदर भी सइंस की अंदर है और पुराने गार भी था क्वे अब आपको आयोडीन सोलीशन आपके सामने रखा हुआ है, इसकी कोई चार-चार या पांच-पांच पूंदे हैं, आप अपने अपनी टेस्ट्टूप के अंदर डालने हैं यह हमारे लोकेश हमारे और यह अणडाल दी अब आपको इसको अच्छे से हिला करके थोड़ी देर इसको वेट करने के लिए छोड़ेंगे, इसको हमने साइड में रख देना और अपनी अपनी टेस्ट्टूप आप यहां पर रख दीजिए ताकि इसका थोड़ी देर बाद इसका कलर हम जज़ करेंगे तो दोस्तों जैसे आपने देखा कि हमने अपने फूड आइटम्स के अंदर क्या किया आइडीन का सोलिशन डाला और इसको थोड़ी देर रेस्ट के लिए हमने छोड़ दिया अब बच्चों अपना अपना जो टेस्ट्टूप आप उठाईए और इसका कलर को अबजर्व ब्ल्यू और ब्लैक कलर का आएगा यह देखिए इस गुडिया का भी इसका भी देखिए ज्यादा मैक्सिमूम लोगों ने रोटी डाली तो यहां पे इस बच्ची ने डो चीजें डाली थी इसमें अपना कोकॉमबर खीराट डाला था और रोटी डाली थी तो इसमें भी ब्ल्यू ब्लैक कलर आ चुका है तो सभी टेस्ट्यूब के अंदर ब्ल्यू ब्लैक कलर आ चुका है यहां पे एक सज्जन ने ओनली डाला था बेसन ठीक है तो बेसन के अंदर यहां पे कार्बो हाइड़ेट कॉम्प्लेक्स कार्बो हाइड़ेट होता तो यहां पे हलका सा थोड़ा आया लेकिन हलका ब्लैक कलर भी आया आपको दिख रहा है तो मैक्सिमम लोगों के जो है हमारा टेस्ट जो है बिल्कुल सही आया है ब्लू ब्लैक कलर जो है यह शो करता है कि इस फूड आइटम के अंदर क्या था स्टार्स था जिसको आम कार्बाइड भी बोल देते है तो यह आपका experiment एक हो गया हमारा और अब दूसरा experiment ग bei अगे जो प्रेजर जात बताये गा कि किसी food आ suas sulph होता है कि नहीं होता है इसके लिए यह आपकर लिया outside यह पीनेट तो आपको ग्या करना है झारो मिल पीनेट्स को उठाना है और चार-चार पीनेट्स जो हैं आप अपना एक-एक उसमें डालिए और इसको फोल्ड करके आपको उपर से इस थोड़ा कूटना है इसको यहां पर रख दीए वहां उपर है यहां पर फैट का एक्सपरिमेंट करने जा रहे हैं लिए हमारे पीनट के अंदर क्या प्रेजन्स होता है यह नहीं होता है जहां से इसको मल्टी फोल्ड किजिए ऐसे फट जाएगा पेले इसको अच्छे से तूरा ऐसे गर्चे अब इसक जाए है यहां ताकि जब आप टो इसे तो वाटेंए हैं इसको मल्टी फोल्ड करके आपको करना है के आपको कोई भी चीज से अल्का अल्का माती शीचित अम आखर है एसे आज यहां एसे कर दीजिए तो यहां पर जैसे देखिए यहां पर इस बच्छी ने इसको पीनट को थोड़ा स्ट्राइट किया और यहां पर इस पीनट को अठा दीजिए अभी इसका जब तो इस पूरे कागज को खोलिया अच्छे से आप ने देखा यहां पर इसके अंदर प्रेजेंट है क्योंकि देखिए यहां पर पैचिस बन चुके हैं देखिए इसके अंदर से जो ओयल निकला है इससे यह प्रूव होता है कि इस फूड आइटम के अंदर क्या थ इसके अंदर आपको लगता है कि यह नहीं है इसके प्रेजेंस का पता लगा सकते हैं एक सिंपल टेस्ट है तो आप घर पे गर सकते हैं इस तरीके से फैट की प्रेजेंस का पता चलता है तो आप ने देखा कि यहां पे हमारे बच्चों ने दो तरीके के टेस्ट आपको करके दिखाए एक starch की presence का with iodine solution की help से और एक presence of fat का food item तो ये एक simple test था जो आप घर पे असानी से कर सकते हैं उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी इसी तरीके की और वीडियो और chemicals के साथ हमारे बच्चों के साथ experiment करेंगे नेक्स संडे तब तक के लिए धन्यवाद दोस्ते लिए बाई